Hello everyone, thanks for watching your favourite YouTube channel IELTS Plaza. Welcome back in another video. तो वन मॉड्यूल रीटेक ऑप्शन के बारे में जो न्यू अपडेट आई है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करेंगे, उससे पहले मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि जो बच्चा पहली बार इस चैनल पर आया है और आप अभी IELTS की preparation कर रहे हो, तो आप इस चैनल को अगर सब्सक्राइब करोगे तो आपको वो वाला जो मटेरियल फ्री में दिया जाएगा जो कोई भी चैनल वाला, कोई भी इंस्टीट्यूट वाला आपको पैसा देकर भी नहीं देने वाला। बट एक हमारी शर्त है कि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो वो तो ही आपको वो मटीरियल मिलेगा। हर रोज मॉर्निंग की वीडियो में हम आपको मटीरियल देते हैं। अगर आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो अगर आप ही हमारी फैमिली के साथ जुड़ सकते हो तो आपको भी वो वाला जो मटीरियल है वो हम फ्री में देंगे। अब जी आपके ऊपर है कि आपको वो मटेरियल चाहिए या फिर नहीं। तो, तो काफ़ी टाइम से ये अपडेट आ रही है कि अगर IELTS के कैंडिडेट का अगर बैंड स्कोर एक मॉड्यूल में कम रह जाता है तो वो एक ही मॉड्यूल का जो एग्जाम है वो दोबारा दे सकता है। बट अभी क्या होता है कि अगर आपका बैंड स्कोर एक मॉड्यूल में रह जाता है तो आपको चारों मॉड्यूल का जो एग्जाम है वो दोबारा देना पड़ता है। तो कुछ टाइम पहले सर्वे हुआ था कि क्या IELTS के कैंडिडेट इस जो ऑप्शन को लेना चाहते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा बच्चों का जो फीडबैक था वो पॉजिटिव था। इसमें क्या हुआ कि मान लीजिए अभी आप, आपको पता है कि राइटिंग में बच्चों के बैंड स्कोर फाइव पॉइंट फाइव पर स्टक हो रहे हैं, तो अगर आपका बैंड स्कोर बाकी तीन मॉड्यूल में आ गया बट राइटिंग में नहीं आया तो उसकी कुछ फीस होगी। उस फीस के भरने के बाद आप ओनली राइटिंग के मॉड्यूल की preparation कर कर ओनली राइटिंग का जो एग्जाम दे सकते हैं। तो ये जो अपडेट है, ये जो रूल है वो इंप्लीमेंट कर दिया गया आईडीपी की तरफ से ऑस्ट्रेलिया में। तो ये अब जहां पर आप देख भी सकते हो eligible Australian test centres only, ठीक है। अभी के टाइम पर ये जो रूल है ऑस्ट्रेलिया में इंप्लीमेंट कर दिया गया है, तो नवंबर मंथ से इसकी स्टार्टिंग हो जाएगी, ठीक है। 29 अक्टूबर का एग्जाम बचा है, उसके बाद नवंबर मंथ स्टार्ट हो जाएगा, तो तब से ये जो ऑस्ट्रेलिया में इंप्लीमेंट हो जाएगा। अब बात करते हैं इंडिया में, इंडिया में ये रूल कब तक इंप्लीमेंट हो सकता है। तो आप देखो कि नवंबर में तो ये नहीं करने वाले, काफ़ी ज़्यादा कम चांसेस है, क्योंकि ये पहले एग्जाम से ही जो इंप्लीमेंट करते हैं। तो कह सकते हैं कि दिसंबर या फिर जनवरी, हो सकता है कि न्यू ईयर के टाइम करे, तो दिसंबर जनवरी इन दो महीनों में ये जो इंप्लीमेंट इंडिया में भी आ जाएगा, क्योंकि आईडीपी ही इंडिया में एग्जाम लेता है और आईडीपी ने ये रूल बनाया है, क्योंकि आईडीपी जो ऑस्ट्रेलिया से है, ठीक है, आपको ये भी पता है। तो अब इंडिया में आप कह सकते हैं कि दिसंबर या फिर जनवरी मंथ से ये जो रूल है वो आ सकता है। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा बच्चों की हेल्प होगी जिनका जो बैंड स्कोर है वो एक ही मॉड्यूल में रह जाता था। तो अब आईडीपी ने एक अच्छा काम कर दिया है। अब जी आपके ऊपर है कि अब आपने preparation कैसे करनी है। तो हमारा जो चैनल है वो आपको पास्ट एग्जाम का जो रीडिंग का, राइटिंग का, listening का हर एक मटेरियल प्रोवाइड करवाएगा। बट आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो आपको डेफिनेटली यकीन मानो कि आपका जो IELTS का जो एग्जाम है वो हम क्लियर करके ही छोड़ेंगे। तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, और अगर ये अपडेट आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। फिर से कह रहा हूं, थैंक यू सो मच।